Hey guys welcome back to the channel. एक बार फिर से मैं हूं आपके साथ अमन। सो गाइस यार आज एक बार फिर से मैं आपको पटना में बनाए जा रहे हैं मेट्रो के चल रहे काम के बारे में बताने वाला हूं। और आज की अपडेट इधर मीठापुर के बिगरापुर से लेकर जीरो माइल तक बनाए जा रहे मेट्रो स्टेशन के बारे में होगा। तो गाइस चलिए फिर क्या कुछ काम चल रहा है यहाँ पटना मेट्रो का, उसके बारे में मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। साथ ही अभी कौन कौन से जगह पर मेट्रो स्टेशन बनाने का काम स्टार्ट कर दिया गया है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइज़ ये रहा बिगरापुर के पास से लेकर आगे रामकृष्णा नगर तक तैयार हो चुके पिलर का अपडेट। आप देख सकते हैं इधर इन पिलरों को पूरी तरह से ढाल कर तैयार कर लिया गया है और अब इनके ऊपर पियर कैपिंग का काम किया जाना है। वैसे गाइज़ मैं आपको बता दूं कि मीठापुर ओल्ड बस स्टैंड से लेकर इधर रामकृष्णा नगर, जगनपुरा और खेमनी चक वाले red line metro station elevated बनाए जाएंगे। जिसके काम की अगर मैं बात करूं तो बिगरापुर से लेकर रामकृष्णा नगर तक पिलर पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। वहीं रामकृष्णा नगर मेट्रो स्टेशन के लिए पिलर को अभी तैयार किया जा रहा है। साथ ही रामकृष्णा नगर से आगे जगनपुरा के तरफ बढ़ने पर आपको पिलर के लिए पाइलिंग का काम होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो गाइज़ आज जो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं वो मेट्रो स्टेशन के कंस्ट्रक्शन के बारे में होगा। खास करके प्रायोरिटी कॉरिडोर के अंदर जो पांच मेट्रो स्टेशन बनाए जा रहे हैं उसका काम कहां तक पहुंच चुका है उसे भी मैं आप सभी को दिखाने की कोशिश करूंगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि पहला मेट्रो स्टेशन मलाई पकड़ी में बनाया जा रहा है जिस पर जल्द ही काम स्टार्ट किया जाएगा। वहीं बात करूं अगर सेकंड मेट्रो स्टेशन की तो वो यहाँ खेमनी चक के पास बनाया जा रहा है जो कि सेकंड इंटरचेंज होगा और यहीं से आप पटना मेट्रो के रेड और ब्लू लाइन पर आना जाना कर सकेंगे। और गाइज मैं आपको यहाँ बता दूं कि जो खेमनी चक मेट्रो स्टेशन बनाए जा रहे हैं ये दो फ्लोर का होगा, जिसके पहले फ्लोर पर यात्रियों के लिए वेटिंग हॉल, टिकट काउंटर के साथ साथ फूड स्टॉल वगैरह भी देखने को मिलेंगे, जबकि सेकंड फ्लोर पर मेट्रो का आना जाना होगा। यानी आपको रेड और ब्लू लाइन पर जाने के लिए इसी खेमनी चक मेट्रो स्टेशन तक आना होगा। और गाइज यहाँ चल रहे काम की अगर मैं बात करूँ तो मेट्रो स्टेशन बनाने के लिए अभी यहाँ पिलर को तैयार करने का काम चल रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। वहीं यहाँ के बाद जो अगला मेट्रो स्टेशन होगा वो भूतनाथ रोड के पास बनाया जा रहा है। तो चलिए फिर क्या कुछ काम चल रहा है भूतनाथ रोड के पास उसे भी मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। तो गाइज जैसे ही आप भूतनाथ रोड के तरफ बढ़ेंगे उससे पहले आपको यहाँ कुछ और पिलर तैयार देखने को मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे पिलर को तैयार कर लिया गया है और इतना ही नहीं इनके ऊपर पियर कैपिंग का काम भी कंप्लीट कर लिया गया है। तो गाइज आइए अब मैं आपको भूतनाथ की तरफ जो मेट्रो स्टेशन बनाने का काम चल रहा है उसकी भी तस्वीरें आप सभी को दिखा देता हूँ। साथ ही जो you girder launching का काम मैंने आपको पिछली बार दिखाया था कि काम फिर से स्टार्ट कर दिया गया है तो वो अब कहाँ तक पहुँच चुका है उसके बारे में भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए फिर सीधा भूतनाथ के पास चल रहे काम को मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो गाइज यहाँ आप देख सकते हैं ये रहा भूतनाथ रोड और इसके ठीक बगल में तैयार किया जा रहा भूतनाथ मेट्रो स्टेशन। और गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर भूतनाथ मेट्रो स्टेशन बनाने के लिए इन पिलरों के ऊपर क्रॉस आर्म गर्डर की लॉन्चिंग भी कर दी गई है और ये काम यहाँ पर आपको दो पिलर के ऊपर होता हुआ देखने को मिल जाएगा। यानी गाइज अब आपको भूतनाथ के पास भी मेट्रो स्टेशन का काम होता हुआ देखने को मिल जाएगा। और वहीं यहाँ से आगे मैं आपको पिलर के ऊपर यू गर्डर लॉन्चिंग के बारे में अगर बताऊं तो आपको पता ही है कि यहाँ इन पिलरों के ऊपर यू गर्डर लॉन्चिंग का काम काफ़ी पहले से कंप्लीट कर लिया गया है। और गाइस जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि जो यू गर्डर लॉन्चिंग का काम है उसे फिर से स्टार्ट कर दिया गया है, जो कि पिलर नंबर 125 से लेकर 126 के ऊपर किया जा रहा था। तो गाइस आइए फिर मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जो यू गर्डर लॉन्चिंग का काम है उसे अब कहां तक पूरा कर लिया गया है और कितने पिलर के ऊपर ये काम अभी होना बाकी है। तो चलिए फिर सीधा चलते हैं जीरो माइल ट्रांसपोर्ट नगर के पास और वहां से मैं आपको इसके चल रहे काम को दिखा देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं अभी मैं आ गया हूँ जीरो माइल के पास और ये जो यू गर्डर लॉन्चिंग का काम है वो यहाँ जीरो माइल तक पहुँच चुका है और अब सिर्फ एक पिलर के ऊपर ही इस यू गर्डर की लॉन्चिंग होना बाकी है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। और गाइज ये रहा अपने पटना के जीरो माइल पर तैयार किए जा रहे हैं मेट्रो स्टेशन। आपको मैं बता दूं कि जीरो माइल मेट्रो स्टेशन को तैयार करने के लिए सबसे पहले यहां काम शुरू किया गया था। पहले इन पिलरों के ऊपर क्रॉस आर्म पियर कैपिंग की लॉन्चिंग की गई थी, जिसे आप इन पिलर पर नीचे के साइड देख सकते हैं। वहीं अब आपको यहां इन क्रॉस आर्म पियर के ऊपर एक और पियर कैपिंग को चढ़ाने का काम होता हुआ देखने को मिल रहा होगा। और इसके बारे में मैंने आपको पिछली बार भी अपडेट दिखाया था। यानी गाइज अब आपको इस प्रायोरिटी कॉरिडोर पर तीन मेट्रो स्टेशन के ऊपर काम होता हुआ देखने को मिल जाएगा। पहला भूतनाथ मेट्रो स्टेशन, वहीं दूसरा यहाँ जीरो माइल मेट्रो स्टेशन और वहीं तीसरा मेट्रो स्टेशन न्यू ISBT के पास बनाया जा रहा है। तो गाइज बस अब 2025 का इंतजार करना है। काम देखकर ऐसा कहा जा सकता है कि इस प्रायोरिटी कॉरिडोर पर मेट्रो मार्च अप्रैल 2025 तक शुरू कर दी जाएगी, जो कि वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी पटना बिहार के लिए। तो गाइज़ फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं गाइज़ तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा पटना की ऐसे ही तमाम अपडेट पाने के लिए। तो मिलता हूं मैं आपसे एक नई जगह की अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you so much guys.